तो hello friends, this is Yogesh Tyagi, faculty of mechanical engineering from Adda247. I hope सब लोग मस्त, सब लोग बेहतरीन। तो यार जैसे कि आप पीछे देख पा रहे हैं ना, बहुत सारे लोग, बहुत सारे स्टूडेंट्स हमेशा मतलब उनके दिमाग में भरा जाता है कि gate, gate करना है तुमको, gate करना है तुमको, gate करना है। एक काम कर लेना, तुम gate का पेपर दे देना, एक काम कर लो तुम ये वाली बुक ले लो, gate कर देना। और एक जब सेकेंड ईयर के बच्चे की अगर हम बात करें तो सेकेंड ईयर के बच्चे को ये चीज़ें समझना या फर्स्ट ईयर के बच्चे को ये चीज़ समझना कि gate करना है, हालांकि मतलब अब बच्चे बहुत स्मार्ट हैं, सब लोग बहुत तेज़ हैं, लेकिन फिर भी उनको ये चीज़ें समझना कि यार gate करना है, ये कहीं ना कहीं से उतना आसान नहीं होता है जितना हम लोग सोचते हैं। आप अपने जैसे सीनियर को देखते हैं पहले कि हाँ सीनियर मेरी तैयारी, मेरा जो सीनियर है वो तैयारी कर रहा है, और अभी मतलब सीनियर से उतना इंटरेक्शन भी नहीं है, लोग घर में हैं, कोई पढ़ रहा है, कोई अपने मतलब कहीं ना कहीं बिजी है। तो इतना प्रेशराइज क्यों किया जाता है कि सर gate कर लेते हैं, gate कर लेते हैं, है ना? हमें gate करना क्यों है, एटलीस्ट आपको इस चीज़ का आइडिया होना चाहिए। तो मैंने, आप पीछे देखोगे ना तो मैंने एक जस्ट लिख रखा है ऐसे टाइटल, अगर आप पीछे देखोगे तो आपको थोड़ा थोड़ा gate भी दिखेगा, और इस gate में जस्ट एक क्वेश्चन मार्क लगा दिया कि वाई, क्यों gate करना है। तो gate का मतलब पहला जो मेरा कंसर्न है, जैसे मैंने तैयारी की थी तो gate की तैयारी मैंने इसलिए नहीं की थी कि नहीं मुझे आ, ये वाली जॉब पानी है या यहाँ पे एमटेक करना है, मैंने ऐसा कुछ नहीं। और आपके दिमाग में भी ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए कि gate का मतलब ये है कि मैं बस अपने आप में जाऊंगा, ये वाली नौकरी लग जाएगी, वैसा कुछ नहीं सोचना है। gate का मतलब ये है कि आपको ना अपने आप को सबसे पहले टेक्निकली स्ट्रांग बनाना, टेक्निकली वायबल बनाना। सबसे पहले जो चीज़ हमें सोचनी है वो कि हाँ हम अपने आप को टेक्निकली सर स्ट्रांग कर रहे हैं। gate का मतलब किसी भी एग्जाम, किसी भी जॉब कहीं से नहीं। gate का मतलब बिल्कुल क्लियर है कि सर मैं अपने आप को चाहता हूं कि मैं अपना टेक्निकल स्ट्रांग करूं, मैं अपने फंडामेंटल क्लियर करूं, है ना। मुझे gate इसलिए नहीं करना है कि मैं जॉब करना चाहता हूं, मुझे gate इसलिए नहीं करना है कि मैं एमटेक करना चाहता हूं, that is secondary, वो हो जाएगा। जो प्राइमरी वो है वो ये है कि मैं gate इसलिए करना चाहता हूं कि sir I want to strong my technical, मैं अपना बेस स्ट्रांग करना चाहता हूं। और बेस स्ट्रांग करने से होगा क्या? बेस स्ट्रांग करने से ये होगा कि आप फर्दर कहीं पे भी जाओगे, लेट सपोज आपने तैयारी कर ली, अब तैयारी करने के बाद आती है एग्जाम की बात। अभी तक मैं जो मैं बात कर रहा था वो आप Preparation की बात कर रहे थे, अब बात आती है एग्जाम की बात। तो अब आपके पास आता है GATE Exam, यस, अब आपको GATE Exam लिखना है, और GATE Exam लिखने का मतलब ये है कि आप अगर उसमें अच्छे से स्कोर कर गए तो स्कोर करने के बाद आपको बहुत सारे पीएसयूज हैं, बहुत सारे आईआईटीज हैं जहां से आप जाके बहुत अच्छी, अगर आपको लगता है कि मैं एमटेक करना चाहता हूं, आपको लगता है एमएस करना चाहता हूं, आपको लगता है कि मैं किसी पीएसयू में जॉब करना चाहता हूं, आपको लगता है मैं सेंट्रल की जॉब करना चाहता हूं, आपको लगता है कि मैं किसी अच्छी प्राइवेट कंपनी में काम करना चाहता हूं, तब आप इसके क्या लायक होंगे, तब आप इसके लिए कैपेबल होंगे। तो gate की जो Preparation होती है, ये Preparation आप कभी ये दिमाग में डाल के करो ही मत कि आप gate प्रिपेयर कर रहे हो। आप बस इतना प्रिपेयर करो कि I am preparing for my technical, मैं अपना टेक्निकल स्ट्रॉन्ग करना चाहता हूं। और अगर आपने टेक्निकल स्ट्रॉन्ग कर लिया ना, अगर आपने टेक्निकल स्ट्रॉन्ग कर लिया तो टेक्निकल स्ट्रॉन्ग करने का मतलब ही है कि अब आप यहां से टेक्निकल स्ट्रॉन्ग करने को ही लोग बोलते हैं कि हाँ सर gate देना है। अब आप यहां से दुनिया का कोई सा भी एग्जाम दो, आप यहां से gate दोगे, यस, जिसके लिए आप हमेशा से चिल्लाते हैं कि gate करना है। आप यहां से ऐसा लगता है कि सर मैं पीएसयू के सेपरेट एग्जाम में जाना चाह रहा हूं, यस, आप इसमें भी जा सकते। आपको लगता है कि नहीं सर मैं स्टेट इंजीनियरिंग के एग्जाम्स में जाना चाहता हूं, यस, मैं स्टेट इंजीनियरिंग के एग्जाम्स में जा सकता हूं। आपको लगता है कि नहीं मैं ना पब-, जो प्राइवेट सेक्टर की जॉब्स हैं उनमें जाना चाहता हूं, यस, आप प्राइवेट सेक्टर की जॉब में जाइए। किसने आपको मना किया है? आपको लगता है कि नहीं इसके साथ साथ मैं इंजीनियरिंग सर्विसेज भी करना चाहता हूं, आप इंजीनियरिंग सर्विसेज भी कर लीजिए, क्योंकि टेक्निकल तो सब कुछ सेम है। तो अगर आप gate की तैयारी करते हैं तो gate की तैयारी हम इसलिए नहीं कर रहे हैं कि नहीं हमको केवल gate देना है, केवल gate देना है, हम इसलिए कर रहे हैं कि मैं अपने आप को ना टेक्निकली स्ट्रांग कर रहा हूं। मेरी ये फीलिंग है कि अगर मैं टेक्निकली स्ट्रांग रहूंगा तो ऑब्वियसली मैं ये सब कुछ कर जाऊंगा। ठीक है, तो I hope मतलब मेरी बात आप लोगों तक पहुंची होगी जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूं कि gate को कभी इससे रिलेट नहीं करना है कि नहीं सर मैं मतलब gate कर रहा था तो gate का मतलब बिल्कुल मैं gate के पीछे पड़ा हुआ था, मुझे सर यही एग्जाम देना था दुनिया में मेरी लाइफ में, इसके अलावा कोई एग्जाम नहीं। नहीं, वैसा कुछ भी नहीं। मेरी लाइफ में बहुत सारे एग्जाम्स हैं और वो बहुत सारे एग्जाम्स केवल एक Preparation से निकल सकते हैं, और इसी वजह से हम लोग बोलते हैं, बोलते हैं GATE is the gateway of engineering. ठीक है, तो हमें गेटवे ऑफ इंजीनियरिंग इसीलिए बोला जाता है कि हाँ चलो ठीक है, ये एक ऐसा एग्जाम, और ये वर्ल्ड के टॉप टेन टफेस्ट एग्जाम में से आता है, टॉप टेन में इसके, इसका प्लेस है, तो मतलब एक बहुत अच्छा एग्जाम है। तो आप बच्चे बस ये सब छोड़ के कि मैं gate की तैयारी कर रहा हूँ, मैं इसकी तैयारी कर रहा हूँ, आप ना इस पे फोकस करो कि ना मैं केवल केवल ना अपने आप को तैयार कर रहा हूँ, अपने आप को तैयार कर रहा हूँ, वो युद्ध जो होने वाला, वो जो जर्नी है ना, वो जर्नी मैं तय कर रहा हूँ, और जब फाइनली मुझे लड़ाई लड़नी होगी तो मैं लड़ूंगा जाके।
ठीक है, इन केस आपको हमारे साइड से कोई सपोर्ट चाहिए तो यस you can take. आपको लगता है कि हाँ सर मुझे टेक्निकल में सपोर्ट चाहिए तो टेक्निकल में हमेशा हम लोग आपके साथ हैं। आपको लगता है कहीं पे और कुछ सपोर्ट चाहिए, मॉरली सपोर्ट चाहिए तो यस वी आर here, तो आप कमेंट करके बताना। Adda247 हमेशा अफोर्डेबल एजुकेशन की बात करता है, तो अगर आपको लगता है कि मैं सिस्टमेटिक क्लासेस में जाना चाहता हूँ तो यस आप सिस्टमेटिक क्लासेस में चले जाना। आपको लगता है कि नहीं सर सिस्टमेटिक क्लासेस में आ, मैं नहीं जाना चाहता हूँ, मैं कुछ और करना चाहता हूँ, मुझे यूट्यूब से पढ़ना है तो यस GATE Adda247 का चैनल है, आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, अब मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ। अभी अगर मैं यहाँ से बात करूँ तो Adda247 पे अभी जो लोग भी प्लान कर रहे हैं gate 2000, ये 2022 तो हमारा जाने वाला है, बट अगर आप gate 2024, gate 2024 का मतलब 24 में जो भी 23 में जितने एग्जाम होने वाले हैं, 24 में जितने एग्जाम होने वाले हैं, उसका प्लान कर रहे हैं, तो आप यहाँ से पेड कोर्सेज में जा सकते हैं। और पेड कोर्सेज में जाने के लिए मैं अभी आपको बता भी देता हूँ कैसे जाना है। पेड कोर्सेज में जाने के इसका बेनिफिट ये मिल रहा है कि अगर आप 24 की तैयारी कर रहे हैं तो हम आपको साथ में 25 की भी तैयारी करा रहे हैं। ये एक जर्नी है, मुझे पता है कि ऐसा नहीं होता है कि हर बार पहली बार में ही हमारी बहुत अच्छी रैंक आ जाएगी, बट हाँ अगर 24 की तैयारी कर रहे हैं तो हम साथ में 25 की भी कर सकते हैं। कैसे? आपको यहाँ पे 18 मंथ्स का कोर्स मिल रहा है, प्लस 9 मंथ की एक्सटेंडेड वारंटी मिल रही है, तो टोटल 27 मंथ्स का कोर्स मिल रहा है। ठीक है, you can use this code Y497। अगर आपको ये सब कुछ लेना है तो आप यहाँ से ये कोड लगा सकते हैं Y497। और कैसे लेना है वो मैं आपको बता देता हूँ। और कोर्स की फीस कितनी है, आपको लग रहा है 27 मंथ्स का है तो मतलब बहुत कॉस्टली, वैसा कुछ नहीं है। मैंने बोला ना अड्डा हमेशा अफोर्डेबल एजुकेशन की बात करता है, तो अगर आप यहाँ से अफोर्डेबल एजुकेशन पर जाना चाह रहे हैं तो आप देखिए यहाँ से आपको यहाँ से कुछ नहीं करना, Adda247 टाइप करना है गूगल पे। Adda247 जैसे ही टाइप करेंगे आपके सामने ये पूरा पेज खुलेगा। आप इसमें ऑल कोर्सेज में जाएंगे तो आपको यहाँ से gate एंड इंजीनियरिंग दिखेगा। gate एंड इंजीनियरिंग में सबसे पहले आप यहाँ से gate एंड ESE पे जाएंगे। जैसे आप यहाँ से gate एंड ESE पे जाएंगे तो आपके लिए नंबर ऑफ किसी भी ब्रांच के आप हैं, आपको लगता है आप मैकेनिकल हैं, सिविल हैं, डबल ई हैं, ईसी हैं, जिस भी जिस भी ब्रांच से हैं, आप किसी भी ब्रांच के कोर्सेज को यहाँ से देख सकते हैं। क्वालिटी क्वेश्चन सीरीज़ है। अगर आपको लगता है कि बैच ज्वाइन करना है तो ये आपके पास वीकेंड बैच है, ये आपके पास यहाँ से वीकेंड बैच है। और अगर आपको नहीं मिल रहा है अपना वाला तो आप यहाँ से व्यू ऑल कर लीजिए। अगर आप यहाँ से व्यू ऑल करेंगे तो आपको यहाँ से दिखेगा कि इतने सारे बैचेस हैं। किसी भी बैच पे आप यहाँ से क्लिक करिए, आप किसी भी बैच पे क्लिक करेंगे, ये देखिए यहाँ से 27 मंथ्स की वैलिडिटी मिल रही है आपके लिए। आप यहाँ से कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ से बाई नाउ पे क्लिक करना है और बाई नाउ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से कोड लगाना है Y497। मैंने आपको बताया था Y four nine seven. जैसे ही आप इसको अप्लाई करेंगे तो आपका जो अमाउंट है वो फाइव फाइव वन एट के आसपास पड़ेगा। ऐप डाउनलोड करके करेंगे तो और थोड़ा सा कम पड़ जाएगा, फाइव फोर नाइन नाइन के आसपास, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ये कोई बहुत बड़ी कॉस्ट नहीं है ट्वेंटी सेवन मंथ्स के लिए। एक सिस्टमेटिक कोर्स, एक जिसमें आपको सारे के सारे जो भी बेस्ट टीचर हैं वो पढ़ाने वाले हैं, मटेरियल देने वाले हैं, बुकलेट देने वाले हैं, क्वेश्चन सीरीज चलने वाली है, टॉपर से इंटरेक्शन होने वाला है। तो अगर ये सब मिल रहा है तो you can just take the course. और एक जनवरी से जो अपनी जर्नी है वो स्टार्ट करते हैं। ये बैच जो है वो अभी न्यू बैच में जो वीकेंड वाला है, आप रेगुलर भी ले सकते हैं, रेगुलर वीकेंड दोनों ही है, ठीक है। तो ये बैच आप ज्वाइन कर सकते हैं और जब आप ज्वाइन करेंगे, ज्वाइन करने के बाद इट्स अप टू यू कि आप उसको जर्नी को कितना बेहतरीन बना सकते हैं। हम आपके साथ हैं उसको और बेहतरीन बनाने के लिए, ठीक है। तो चलिए आज के लिए हम लोग यहीं से लीव करते हैं and happy new year to all of you. सब लोग मस्त रहो, बेहतरीन रहो। ये ऑफर फर्स्ट ऑफ जनवरी तक है, तो इसको जो लोग भी चाहते हैं वो लेके बैच में एनरोल करें। Thank you, bye bye, take care.